Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में ब्रिक्स समिट के बारे में जानेंगे। ब्रिक्स उभरती राष्ट्रीय अर्थव्यवस्थाओं का एक संघ है। ब्रिक्स कोई अंतर्राष्ट्रीय अंतर सरकारी संगठन नहीं है, न ही यह किसी संधि के तहत स्थापित हुआ है। इसे पाँच देशों का एकीकृत प्लेटफॉर्म कहा जा सकता है। ब्रिक्स देशों के सर्वोच्च नेताओं का तथा अन्य मंत्रीय सम्मेलन प्रतिवर्ष आयोजित किए जाते हैं। ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता प्रतिवर्ष ब्रिक्स सदस्य देशों के सर्वोच्च नेताओं द्वारा क्रमानुसार की जाती है। तो जानेंगे इस वीडियो में ब्रिक्स से जुड़ी सारी जानकारी। So let us start. BRICS group बनाने की चर्चा सन 2001 में Goldman Sachs के अर्थशास्त्री Jim O'Neill द्वारा ब्राजील, रूस, भारत और चीन की अर्थव्यवस्थाओं के लिए विकास की संभावनाओं पर एक रिपोर्ट में की गई थी। Jim O'Neill एक ब्रिटिश अर्थशास्त्री हैं। वर्ष 2006 में चार देशों ने संयुक्त राष्ट्र महासभा की सामान्य बहस के अंत में विदेश मंत्रियों की वार्षिक बैठकों के साथ एक नियमित अनौपचारिक राजनयिक समन्वय शुरू किया। इस सफल बातचीत से यह निर्णय हुआ कि इसे वार्षिक शिखर सम्मेलन के रूप में देश और सरकार के प्रमुखों के स्तर पर आयोजित किया जाना चाहिए। ब्रिक्स का पहला शिखर सम्मेलन 2009 में रूस के Yekaterinburg में हुआ और इसमें वैश्विक वित्तीय व्यवस्था में सुधार जैसे मुद्दों पर चर्चा हुई। 2010 में दक्षिण अफ्रीका को ब्रिक में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया और इसे ब्रिक्स कहा जाने लगा। 2011 में दक्षिण अफ्रीका ने पहली बार चीन के सान्या में तीसरे ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में भाग लिया था। अब जानते हैं ब्रिक्स के उद्देश्य के बारे में। ब्रिक्स का उद्देश्य अधिक स्थायी, सान्यगत और पारस्परिक रूप से लाभकारी विकास के लिए समूह के साथ-साथ अलग-अलग देशों के बीच सहयोग को व्यापक स्तर पर आगे बढ़ाना है। ब्रिक्स के द्वारा प्रत्येक सदस्य की आर्थिक स्थिति और विकास को ध्यान में रखा जाता है, ताकि संबंधित देश की आर्थिक ताकत के आधार पर संबंध बनाए जाए और जहां तक संभव हो प्रतियोगिता से बचा जाए। ब्रिक्स की मुख्य विशेषता यह है कि इन देशों की जनसंख्या दुनिया की आबादी का लगभग 40 प्रतिशत है और इसका वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद में हिस्सा लगभग 30 प्रतिशत है।
इसे महत्वपूर्ण आर्थिक इंजन के रूप में देखा जाता है और यह एक उभरता हुआ निवेश बाजार तथा वैश्विक शक्ति है। BRICS देशों में आर्थिक, पीपल टू पीपल एक्सचेंज, राजनीतिक और सुरक्षा के रूप में सहयोग किए जाते हैं। BRICS समझौतों से आर्थिक और व्यापारिक सहयोग, नवाचार सहयोग, बॉर्डर टैक्स, BRICS व्यापार परिषद और New Development Bank के बीच रणनीतिक रूप से सहयोग किए जाते हैं। ये समझौते आर्थिक सहयोग को मजबूत करने और एकीकृत व्यापार तथा निवेश बाजारों को बढ़ावा देने के साझा उद्देश्य की प्राप्ति में योगदान देते हैं। BRICS सदस्यों ने पीपल्स टू पीपल्स एक्सचेंज को मजबूत करने और संस्कृति, खेल, शिक्षा, फिल्म आदि क्षेत्रों तथा युवाओं में सहयोग को बढ़ावा देने की आवश्यकताओं को पहचाना है। BRICS सदस्यों के राजनीतिक और सुरक्षा सहयोग का उद्देश्य विश्व को शांति, सुरक्षा, विकास और अधिक न्यायसंगत एवं निष्पक्ष बनाने में सहयोग करना है। अब जानते हैं New Development Bank के बारे में। 2012 में नई दिल्ली में आयोजित चौथे BRICS शिखर सम्मेलन में BRICS और अन्य उभरती अर्थव्यवस्थाओं के साथ साथ विकासशील देशों में बुनियादी ढांचा और सतत विकास परियोजनाओं के लिए एक New Development Bank की स्थापना पर विचार किया गया था। और 2014 में Brazil के फोर्टालेजा में छठे BRICS शिखर सम्मेलन के दौरान BRICS नेताओं ने New Development Bank की स्थापना के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किया। New Development Bank का मुख्यालय शंघाई में है और इस बैंक के संचालन के प्रमुख क्षेत्र हैं स्वच्छ ऊर्जा, परिवहन, अवसंरचना, सिंचाई, स्थायी शहरी विकास और सदस्य देशों के बीच आर्थिक सहयोग। ये बैंक सभी सदस्य देशों के समान अधिकारों के साथ BRICS सदस्यों के बीच एक परामर्श तंत्र पर काम करता है। अब जानते हैं BRICS भारत के लिए क्यों इम्पोर्टेंट है। भारत आर्थिक मुद्दों पर परामर्श और सहयोग के साथ साथ सामाजिक वैश्विक मुद्दों जैसे अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद, जलवायु परिवर्तन, खाद्य और ऊर्जा सुरक्षा, अंतर्राष्ट्रीय स्थानों में सुधार आदि के माध्यम से BRICS की सामूहिक ताकत से लाभान्वित हो सकता है। New Development Bank भारत को बुनियादी ढांचे और सतत विकास परियोजनाओं के लिए संसाधन जुटाने तथा लाभ अर्जित करने में मदद कर सकता है। और इस बैंक ने अपने पहले ऋण को स्वीकृति दी है, जिसमें नवीकरणीय ऊर्जा फाइनेंसिंग स्कीम के तहत भारत के लिए मल्टी ट्रेंच फाइनेंसिंग सुविधा हेतु 250 मिलियन डॉलर का ऋण शामिल है। तो अब जानते हैं 2020 के बारहवें BRICS शिखर सम्मेलन के बारे में।
तो इस बार का ब्रिक्स शिखर सम्मेलन कोरोना वायरस पेंडेमिक के वजह से वर्चुअल तरीके से हुआ। इस समिट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आतंकवाद पर बड़ा बयान दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा है, आतंकवाद और आतंकवाद समर्थन मुल्कों का विरोध होना चाहिए। मोदी जी ने इस समस्या को संगठित तरीके से मुकाबला किए जाने की ज़रूरत बताई है। इसके अलावा कोरोना संकट से लेकर आर्थिक मोर्चे पर सफलता के लिए किए जाने वाले प्रयासों की भी चर्चा की है। इस बार के ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की मुख्य बातें आतंकवाद थी, जो विश्व के सामने सबसे बड़ी समस्या बनी हुई है। और W H O, W T O और I am F जैसे इंस्टीट्यूशन में सुधार होना। और भारत ने आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत एक व्यापक बदलाव की प्रक्रिया शुरू की है। यह अभियान इस विश्वास पर आधारित है कि आत्मनिर्भर भारत वैश्विक अर्थव्यवस्था के लिए मददगार साबित हो सकता है। भारत ग्लोबल वैल्यू श्रृंखला में एक मजबूत योगदान दे सकता है। भारत ने कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान भी आत्मनिर्भरता का उदाहरण पेश किया। भारतीय फार्मा उद्योग की क्षमता के कारण हम डेढ़ सौ से अधिक देशों को आवश्यक दवाइयाँ भेज पाए हैं। इस साल की ब्रिक्स सम्मेलन की थीम प्रासंगिक और दूरदर्शी है। 2021 में ब्रिक्स के 15 वर्ष पूरे हो जाएंगे। तो ये थी पूरी जानकारी ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के बारे में। आई होप आपको काफ़ी जानकारी मिली होगी। Have a nice day.